Idioms and phrases day fifteenth. Dear, idioms and phrases की वैल्यू, इंपॉर्टेंस आप सबको पता है। अगर पता है तभी आप idioms and phrases को लर्न करना चाह रहे हो, नहीं तो आवश्यकता ही ना होती तो मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हां, हम लोग पर डे पांच idioms लर्न करते हैं इस English Depo चैनल पर। तो आज भी हम अपनी जिन पांच idioms को लर्न करना है उनको देखते हैं। Cry for the moon. Cry रोना, फॉर द मून चंद्रमा के लिए रोना, चांद के लिए रोना। कोई इंसान है, कोई भी है जो चांद के लिए रो रहा हो तो क्या उसको मिल सकता है? नहीं। अगर नहीं मिल सकता तो हम उसको क्या कहेंगे? भैया तुमने तो ऐसी चीज मांग लिया जो संभव ही नहीं है। यानी किसी असंभव चीज की इच्छा करना ही होता है मून के लिए रोना। समझ पाए ना? आस्क फॉर या विश द इम्पॉसिबल थिंग, मांगना या इच्छा करना इम्पॉसिबल थिंग की होता है क्राई फॉर द मून, क्योंकि मून को, मून के लिए रोना, मून को प्राप्त करना असंभव है। अगर आपको नहीं समझ में आए तो कमेंट करना, ठीक है। डाई अ डॉग्स डेथ, मरना, अ डॉग्स डेथ, एक कुत्ते की मृत्यु मरना। कुत्ते मर जाते हैं तो आप देखो बहुत सारे कुत्ते ऐसे सड़क पर, रोड पर मरे हुए दिखते हैं, मतलब लावारिश होते हैं, उनकी कोई कद्र नहीं, उनकी बॉडी की, डेड बॉडी की किसी को कुछ नहीं, वो इधर उधर सड़ रहे हैं, कहीं भी फेंक दिए जाते हैं। तो कुत्ते की मौत मरना यानी बहुत शर्मनाक मौत मरना, लज्जाजनक मौत मरना। कुत्ते शर्मनाक मौत ही मरते हैं, मतलब कहीं भी मरे पड़े उनकी बॉडी को कोई पूछ नहीं रहा है, लावारिश कुत्ते की मौत मरना, लावारिश लज्जाजनक मौत, shameful death. Fish out of water, fish मछली, आउट ऑफ वाटर पानी के बाहर। अच्छा, मछली पानी के बाहर आएगी तो वो क्या हो जाएगी? परेशान हो जाएगी, कष्ट में आ जाएगी, डिफिकल्ट प्रॉब्लम में आ जाएगी। तो ऐसी स्थिति जिसमें किसी को कष्ट पहुंचता है तो उसको बोलते हैं भैया समझ लो फिश आउट ऑफ वाटर हो गई है, यानी कि उसको कष्टप्रद स्थिति में आ गया है। इन स्ट्रेंज सिचुएशन, ऐसी विचित्र स्थिति जिसमें किसी को कष्ट पहुंच रहा हो उसे कहेंगे fish out of water. To be uncomfortable, कहीं भी जहां पे वो अनकंफर्टेबल फील कर रहा हो उसे कहेंगे भैया ये फिश आउट ऑफ वाटर हो गई है।
गाला डे, गाला डे का मतलब क्या होता है? पंजाबी में एक वर्ड है गल्ला, जिसका मतलब होता है, सही बोला कि नहीं बोला I don't know, but ऐसा है एक वर्ड, कहीं मैंने सुना है गाने वगैरह में। तो गल्ला, ये जो गल्ला होता है इसका मतलब होता है बातचीत करना, और गाला डे उसी को समझते हैं, यहां पे जो गाला डे है उसे समझते हैं। तो ऐसा दिन बातचीत करने वाला दिन, अगर बातचीत करने का दिन हो तो कितना मजा होगा ना। कौन इंसान है जो बातचीत नहीं, मतलब लो क्लास में बैठे रहते हैं स्टूडेंट्स, लेकिन उनको बात करने में बड़ा मजा आता है, बात करने का अलग ही आनंद होता है। तो बात करने का दिन ही निर्धारित कर दिया जाए तो समझ लो कि आनंद का दिन हो गया, आनंद और आनंदोत्सव का दिन इसीलिए कहा गया है गैला डे, गल्ला डे का सेलिब्रेशन डे, यानी कि सेलिब्रेशन के समय ही जब कोई चीज को सेलिब्रेट करना होता है तभी तो हमें आजादी मिलती है ना कि हम वार्ता, वार्तालाप कर सकते हैं, गल्ला कर सकते हैं। तो ऐसे गल्ला डे उसी को बोलते हैं, गाला डे उसी को बोलेंगे सेलिब्रेशन के दिन को। Bed of roses, bed of roses, गुलाबों का बेड, बिस्तर, यानी कि कोई इंसान जो गुलाबों के बिस्तर पर है, इसका मतलब है बहुत सुखी जीवन जी रहा है, बहुत सुखदायक स्थिति में है, बहुत कंफर्टेबल है, क्योंकि गुलाब कष्ट तो नहीं पहुंचाते ना, सुख, बहुत मस्त खुशबू, मतलब एकदम आनंदमय कर देंगे, सुखदायक स्थिति में पहुंचा देंगे, प्लीजेंट सिचुएशन, कंफर्टेबल, सुखदायक स्थिति। I hope आपको समझ में आई होंगी पांचों idioms आज की आई है। तो वीडियो को लाइक करने में क्या आपका ब्लड कम हो जाएगा? चैनल को सब्सक्राइब करने में आपके अकाउंट से हजार दो हजार रुपए कट जाएंगे? अगर हो जाए तो मत करना, नहीं तो कर देना, मुझे भी अच्छा लगेगा। इसको बनाने में, इसको सोचने में, इस टेक्निक को तैयार करने में टाइम लगता है, करना पड़ता है, मेहनत तब जाके होती है, और आप देख के ऐसे ही चले जाते हैं। कुछ तो शर्म करो यार। Thank you so much for watching and not subscribing for.